क्या आप अपनी गाड़ी डारेक्ट फिफ्ट गेर से चलाते हैं और अगर चलाते हैं तो क्या गाड़ी स्मूज सी चलती है मैं केम शर्मा इंश्योंस सेज्टेनर 14 टाइम्स अप सबका वेलकम करता हूं दोस्तों मैं फिर आपसे पूछ रहा हूं क्या हम अपनी गाड़ी डारेक्ट फिफ्ट गेर पर चलाते हैं और कभी अगर हम गलती से यह कोशिश करते हैं तो गाड़ी खड़-खड करती है और जर्रली रुक जाती है और हमारी का इंजन भी खराब होने का दरता है कहीं सेम प्रसीजर हम पॉलसी बेचते हो तो नहीं कर रहे इंशनिस पॉलसी बेचने के लिए भी चार से पाँच स्टेप है तो वो पॉलसी आराम से से करोती है जहां अगर आप 6-7 पॉलसी सेल कर सकते हैं लेकिन वो स्टेप्स हमें समझने जरूरी है हम जरूरी प्लान और चेक यह लास्ट स्टेज लास्ट गिए रहे हैं फूर्थ और फिफ्ट इस पर गाड़ी चलाएंगे तो गाड़ी रुकने का डर है इंश्वर्स पॉलसी सेल करने की गाड़ सेकेंड हमारी ओपनिंग थर्ड हमें इस्टेब्लिश करना होता है वहाई क्लाइंट को पॉलसी क्यों लेनी चाहिए देन जब वहाई इस्टेब्लिश होता है तब हमारा सोलुशन पॉलसी आता है और लास्ट होता है चेक अब जरा याद किजिए हम सबसे बहले क्या कर रह और चेक मांग रहे हैं इसी लिए अक्सर हमारी गाड़ी बंध हो जाती है सेल्स की जो मैंने कहा दस में से 2-3 लेकिन अगर आप यह पूरे स्टप समझ लेंगे तो आपकी पॉरसी 10 में से 7-8 सेल होगी आप यही चाहते हैं अगर आप चाहते हैं कि दस में से 7-8 पॉर्सी सेल हो तो जोइन किजिए हमारा सट्रेटे संडे मॉर्णिंग साड़े साथ से 10 बजे तक का सेशन जिसके अंदर आपको हम डिफरेंट आईडिय देंगे कैसे फर्स सेकेंड थर्ड फॉर्थ फिफ्ट स्टेप लेकर के आप आसानी से पॉल्सी सेल कर करने में तो रेजिस्टर कर सकते हैं 599 रूपर से नमबर 9818294653 और इसी के ओपर अपनी पेमिंट का स्क्रीन शॉट आपका नाम ब्रांच और सिटी हमें वार्ट्सेप कर दें अभी फोन उठाइए और रेजिस्टरेशन कीजिए सटर्डे और संडे के इस सेशन का थैंक्य